दोस्तों, कई बार हमें अपना nps का pran Card चाहिए होता है और pran Card हमने या तो बनवाया नहीं होता है या फिर हमारे पास उस समय nps का pran Card नहीं होता है। इस कंडीशन में हमारे पास केवल एक ही ऑप्शन होता है कि हम अपना nps का pran Card NPS की वेबसाइट से डाउनलोड करें। इसके लिए हमें अपना NPS account login करने की आवश्यकता होती है और हमारे पास nps का पासवर्ड नहीं होता है। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए वीडियो जिसकी मदद से आप आसानी से nps का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और पता कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपना nps का pran card download कर सकते हैं। इसके लिए हमें गूगल क्रोम ऐप को ओपन करना होगा तथा आप अपने फ़ोन से भी nps का pran card download कर सकते हैं। यहाँ पर गूगल क्रोम ऐप ओपन करने के बाद हमें सर्च बॉक्स में nps लिखकर सर्च कर लेना है। यहाँ पर सर्च करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें फर्स्ट वाले ही सर्च पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद हमें यहाँ पर लॉगिन विद प्राण वाला ऑप्शन हमें दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यह हमें एक नए पेज पर रीडायरेक्ट कर देगा। यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें इसे स्क्रॉल अप करना है। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि एक सब्सक्राइबर्स वाला सेक्शन दिखाई देगा। यहाँ पर हमें यूज़र आईडी, पासवर्ड, कैप्चा और I understand that पर क्लिक करके सबमिट करना है। दोस्तों, इस पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप डायरेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं। अभी मैं आपको अपना डिटेल्स यहाँ पर फिल करके और लॉगिन करके दिखाता हूँ। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें सबसे पहले व्यूज़ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे। इसमें हमें डाउनलोड ई प्राण वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें कुछ टाइम वेट करना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो pran Card है उसकी सारी डिटेल्स हमारे सामने दिख जाएगी। इस वाले pran Card को पीडीएफ में डाउनलोड करने के लिए हमें यहाँ पर डाउनलोड एज पीडीएफ वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। यहाँ पर मैं आपको अपना e pran Card है वो ओपन करके दिखाता हूँ। उसके लिए हमें इस डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सामने एक एक पीडीएफ दिखेगा जो कि अभी जस्ट डाउनलोड हुआ है, उस पर क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद यह पीडीएफ हमारा ओपन हो जाएगा, जिसमें हमारा ई pran card है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो pran card है वो पीडीएफ में डाउनलोड हो गया है। तो दोस्तों, कुछ इसी तरीके से आप भी अपना ई pran card download कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.
साथ ही दोस्तों, यदि इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching.